मुझसे तो होता नहीं है मुझ जोश नहीं रहा यार रात को बिल्कुल ठक जाता हूँ अरे कब तक ये बूलोगे भाई दुनिया भर के सप्लिमेंट यूज कर करके अपनी अच्छी खासी सहत हो दोगे दिन पर तो मॉबाइल में लेगे रहते हूँ हां वो आजकल के लॉंडो के बेकार जोग पर हसते रहते हूँ सबसे बढ़िया तो यह है वह कि जिन्दीकी को अगर मज़ेदार और जोरदार बनाना है तो आईरवेद को अपनाना है आईरवेद लिव मस्ताइं पावर बुस्टर के कैप्सुल मंगवाना है और हमेशा अपनाना है वहां प्यार से अपनाना है क्या है कि इसमें दुनिया भर की ताकतवर जड़ी वूटियां मिलाई है खासकर इसमें आफ्रिका के मुलोंडो का भी कमाल है मुलोंडो जोश टैमिना एनरजी बाइसाव इससे आपकी हर्चिस कमाल हो जादी दोस्तो आज हम बात करने वाले पुरुशों में होने वाली जो समस्याए है और उनको जड़ से खतम करने के लिए जो आईरवेदिक आउशदिया है उनके बारे में बात करेंगे ये आउशदिया कैसे काम करती है और इन समस्याओं को आप से दूर कैसे करेंगी सारी इस वीडियो में बताएंगे आपको सबसे जो पहले इंपोर्टेंट आउशदिय है वो है शतावर जिसको हम शतावरी भी बोलते हैं दोस्तों अगर आपके शरीर में बढ़ते उमर के साथ में वीकनेस है कमजोरी है या आप मोटापे से परेशान हो या आपका Sperm Count कम है तो ये आउशदिया आपके लिए है शतावर, यह आपके स्परम कॉंड को बढ़ाएगी, उमर के साथ होने वाली कमजोरी को दूर करेगी, और मोटापा यानि ओबेसिटी आपके शरीर के अंदर जो बढ़ीवी चर्बी है, उसको भी कम करती है, तो सबसे पहले इंपोर्टेंट आउशर दी है शतावर, दूसरी इजैकुलेशन यानि संभोग करते समय, टाइमिंग ही दिकत होना, जल्डी डिश्चार्ज हो जाना, या अगर आपके स्पर्म काउंट में स्पर्म काउंट की कमी भी है, और स्पर्म की जो मोटिलिटी है, वो भी कम है, इन तीनों समस्याओं को जड से खतम करने में जो आपके लिए, शारीरी कमजोरी हो या मानसिक कमजोरी हो, इसमें भी एक काम करती है, और जिन लोगों का वीर्य पतला है, उसको गाडा बनाती है, तो सबसे इंपोर्टेंट आउश्यदी हो गई, विदारीकंद, चौथी और बहुत इंपोर्टेंट जडी पूटी है, दोस जन्तरंतर यानि कि डाइजेसिव सिस्टम कमजोर हो, आप खाते पीते तो बहुत अच्छा है, और च्रीर को कुछ लगता नहीं, वीक्नेस बनी रहती है, अगर आपके जोडों में गठिया जैसे वीमारी है, जोडों में पेन है, जॉइन पेन है, तो ये जाइफल उसमें वो है दालचीनी, दोस्तों आजकल हमारे देश में, भारत देश में ब्लड शुगर यानि कि लोग डाइबीडीज का शिकार हो रहे हैं, लोगों में ब्लड शुगर लेवल काफी बढ़ावा मिल रहा है, तो ये जो दवा है दालचीनी, ये आपके बढ़े ब्लड शुगर तो देखा दोस्तों आपने, आज हमने आपके साथ पुरुशों में जो होने वाले प्रमुक समस्या हैं, उनके बार में आपसे बात करें, और इनको दूर कौन सी जड़ी बूटिया करती हैं, इसके बार में बता हैं, पर दोस्तों एक बात तो है, कि इस भाग दोड भरी ज लिव मुश्टैंग आईरुवधिक कैपसूल्स, दोस्तों, लिव मुश्टैंग आईरुवधिक कैपसूल्स में आपको शतावर भी मिलेगा, अश्वगंदा के फाइदे मिलेंगे, विदारीकंद, जायफल और दालचिनी जैसी जड़ी पूटिया भी हैं इसके अंदर, इसलिए समस्या हैं तो अनेक हैं, जैसे हमने अभी डिसकस किया, पर सलूशन सिर्फ एक है, यानि एक ही कैपसूल आपको एक ही दवा आपको लेनी है और वो है लिव मुश्टैंग आईरुवधिक कैपसूल्स, दोस्तों, क्योंकि ये पूर्णतय हर्बल है, इसलिए साइड इफेक्ट से परे हैं, फ्री ओफ साइड इफेक्ट्स, अगर आपको किसी भी तरह की पुरुष, जो पुरुषों में होने वाली समस्या है, जैसे कि एरिक्टाइल डिसफंक्शन है, प्री मैच और इजेकलेशन है, स्पर्म काउंट की कमी है, तो आप इस कैपसूल का रोजाना सेवन कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली आपको. यह हमेशा खुश और एनेजेटिक रहते हैं, और मूड भी हमेशा रोमेंटिक बना रहता है, लिव मुस्टाइंग कैपसूल पर सबसे ज़्यादा ट्रस्ट इसलिए भी हुआ, क्योंकि एक तो यह आयूरवेदिक हैं, और दूसरा गवर्मेंट से अप्रूव भी है. लाइप में अपने पार्टनर को सिर्फ पैसो से या महेंगे गिप दे कर खुश नहीं रखा जाता है, कभी कभी अपने लाइप में कुछ चीज़े ऐसे भी करनी पड़ती हैं, जो आपके रिष्टों को मजबूत और लाइप को हैपी बना देता है, यह मैंने तब समझा ज से थका हुआ आकर सो जाता था, इसका असर मेरी शादी शुदा जिन्दीगी पर भी पढ़ रहा था, लेकिन जब से लीव मुस्तां कैप्सूल लेना शुरू किया, तब से मेरी सारी कमजोरी और mental stress दूर हो गया है, मुझे अब काफी अच्छा महसूस होता है, और मेरी और ये सब लीव मुस्तांग आयुवेदिक कैप्सूल की वैसे हो पाया है, मैं तो अपने सभी भाईयों से और दोस्तों से यही कहूंगा, लीव मुस्तांग के एक कैप्सूल रोज लेना शुरू कर दो, फिर देखो आपने लाइप में भेतर बदलाओ, क्या आपको भी च बस हर राद एक लिव मस्तांग कैप्सूल लो और पाओ बहतर टेस्टर स्ट्रॉन लेवल्स, स्पम क्वालिटी, स्टैमिना और स्ट्रेंद, आप चाहें इंटीमिट इशू कोई भी हो, उपाय तो एक ही है, अब इच्छा के साथ टाकत भी लिव मस्तांग कैप्सूल अफ्रीकन हव मुलोंडो की पावर के साथ, अब रुके नहीं, ठके नहीं, बस चलते ही जाएं ओडर नाउ